हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 6 की science की बुक से chapter number 12 electricity and circuits और आज हम लोग पढ़ेंगे पार्ट 2। पार्ट 1 पहले हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट 2 और आज हम लोग पढ़ेंगे 12.3 से एन इलेक्ट्रिक सर्किट। यहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट नोट्स को हाईलाइट करके रख दिया है। अगर आप चाहते हैं तो आप भी अपने बुक में हाईलाइट कर सकते हैं, जो आपके एग्ज़ाम्स के लिए और आपके नॉलेज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा है, In activity 2, you connected one terminal of the electric cell to the other terminal through wires passing to and from the electric bulb. Activity 2 में आपने क्या किया था, आपने कनेक्ट किया था एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल को वायर्स के थ्रू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल, यानी कि यहाँ से आपने इस टर्मिनल में कनेक्ट किया था। ठीक है, कैसे कनेक्ट किया था, वायर के थ्रू, यानी कि तार के थ्रू। ठीक है, okay. Note that in the arrangement shown in figure 12.5 A and F, the two terminals of the electric cell were connected to two terminals of the bulb. Such an arrangement is an example of an electric circuit. तो अगर हम एग्जाम्पल्स को देखें तो आप ध्यान से अगर देखिएगा तो ये, ये एग्जाम्पल और एक ये एग्जाम्पल, इन दोनों एग्जाम्पल में यहाँ से हमने वायर को जोड़ा इस टर्मिनल तक और यहाँ से ये वायर इस टर्मिनल तक ऐड हुआ है। ठीक उसी तरह से इसमें भी वायर को एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल और इससे इस टर्मिनल में ऐड किया गया है। अगर बीच में ये जो टर्मिनल, ये जो यहाँ से यहाँ तक ऐड किया हुआ है, अगर ये बीच में कहीं से ब्रेक हो जाता है, बीच में कहीं से टूटता है, आ, ये वायर, तो क्या होगा, ये ऐड नहीं होगा, बल्ब ग्लो नहीं करेगा। तो जो हमने एक टर्मिनल से यहाँ जैसे ही ऐड किया तो ये एक इसे कहते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट। यानी कि सर्किट क्या होता है, एक एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं कि ये एक रास्ता है। क्या है, जो वायर है एक रास्ता है और इसी को हम कहेंगे जब एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल को जब हम ऐड करते हैं तो ये एक रास्ता बन जाता है जिसमें जो करंट होती है वो फ्लो होती है। तो इसे ही हम कहेंगे इलेक्ट्रिक सर्किट। जैसे कि हम कहीं जाते हैं तो हम रास्ते के थ्रू ही तो जाते हैं ना, तो ये जो करंट है कैसे पास होगा, सर्किट के थ्रू पास होगा। ठीक है, अगर ये बीच में सर्किट ब्रेक होता है तो क्या ये करंट पास होगा? बिल्कुल भी नहीं पास होगा। क्या यहाँ पर करंट पास होगा? नहीं होगा। क्या यहाँ करंट पास होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो इलेक्ट्रिक सर्किट है वो ब्रेक हुआ है, यानी कि जो इलेक्ट्रिक सर्किट है वो टूटा हुआ है। अगर यहाँ पर है तो करंट कैसे पास होगा? I hope आपको बात समझ में आ गई होगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। The electric circuit provides a complete path for electricity to pass, current to flow between the two terminals of the electric cell. तो जैसे मैंने कहा कि जो इलेक्ट्रिक सर्किट होती है वो क्या करती है, वो एक कंप्लीट रास्ता बनाती है। किसके लिए? इलेक्ट्रिसिटी के लिए, जिससे कि वो पास हो सके, है ना, जो करंट है वो पास हो सके एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल के बीच में, ठीक है। जैसे कि ये एक बैटरी है और ये एक बल्ब है, ठीक है, ये एक बल्ब है और इसके यहाँ एक पॉजिटिव होता है, यहाँ नेगेटिव होता है। तो इसे हमने कनेक्ट किया इससे और यहाँ से हमने कनेक्ट किया ये नेगेटिव की तरफ। तो ये क्या है, ये एक पाथ है, इसे ही हम कहेंगे electric circuit. Okay okay. The bulb glows only when current flows through the circuit. तो बल्ब तभी ग्लो करेगा जब करंट जो है वो फ्लो होगा इसी सर्किट से, यानी इसी रास्ते से, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वायर है, ये इलेक्ट्रिक सर्किट है, ये एक रास्ता है जिससे कि करंट फ्लो कर रहा है और यहाँ पर जो तार है वो इस बल्ब से कनेक्ट होता है, फिलामेंट से कनेक्ट होता है। तभी तो जो फिलामेंट है जब यहाँ से करंट पास होता है फिलामेंट की ओर जाता है तो फिलामेंट तभी ग्लो करता है, ठीक है। अगर ये बीच से ब्रेक होगा तो क्या ये आ, इसे करंट मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी, तो ये ग्लो भी नहीं करेगा। इसलिए ये जो है इलेक्ट्रिक सर्किट यहाँ से होते हुए, ये पाथ से होते हुए करंट फिलामेंट से होते हुए फिर ये इधर की ओर आता है, ठीक है, तभी बल्ब ग्लो करता है। In an electric circuit, the direction of current is taken to be from the positive to the negative terminal of the electric cell as shown in figure 12.6. Electric circuit में जो करंट का डायरेक्शन होता है वो हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होता है। हम जानते हैं कि इधर पॉजिटिव होता है, इधर नेगेटिव होता है। यहाँ पर जो करंट होगा वो पॉजिटिव से होते हुए वो नेगेटिव की ओर जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ से जो इलेक्ट्रिक सर्किट है, यहाँ ये पॉजिटिव है तो यहाँ से करंट फ्लो होगी और इस ओर जाएगी, क्योंकि माइनस कहाँ है, यहाँ है। तो यहाँ से फ्लो करते हुए ये यहाँ पर करंट आएगी और फिर फिलामेंट में जाएगी और फिलामेंट इसकी वजह से ग्लो होता है। फिर ये यहाँ से करंट होते हुए कहाँ जाएगी, माइनस की तरफ जाएगी, ठीक है, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाएगी। Okay, when the terminals of the bulb are connected with that of the electric cell by wires, the current passes through the filament of the bulb. This makes the bulb glow. जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो इस टर्मिनल से जब करंट पास होती है तो ये फिलामेंट की ओर जाती है, तब फिलामेंट ग्लो होता है और उसके बाद से फिर ये नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाती है।
Sometimes an electric bulb does not glow even if it is connected to the cell. This may happen if the bulb has fused. तो कभी-कभी ऐसा होता है कि इलेक्ट्रिक बल्ब जो है वो नहीं ग्लो होता, नहीं जलता, ठीक है। अ, अगर ये कनेक्ट है सेल से तो भी नहीं जलता वो। इसका क्या रीज़न हो सकता है? इसका रीज़न ये है कि वो जो बल्ब होगा वो फ्यूज्ड होगा, ठीक है। Look at a fused bulb carefully, is the filament inside it intact? तो अगर आप फ्यूज्ड बल्ब को केयरफुली देखते हैं तो क्या आप पाते हैं कि उसके अंदर के जो फिलामेंट है वो पहले जैसी है, वो इंटैक्ट है, ठीक है। तो जब भी आप, अ, फ्यूज्ड बल्ब को देखेंगे तो आप पाएँगे कि ये जो बल्ब है इसके अंदर की जो फिलामेंट होती है वो ब्रेक हो गई होती है, ठीक है, वो पहले जैसे नहीं रहती। तो इससे जो होता है, जो करंट जो पास होता है, चूँकि वो जो फिलामेंट है वो ब्रेक हो गई होती है तो यहाँ से करंट यहीं तक आता है, फिर आगे की ओर नहीं जाता। तो इस वजह से क्या होता है कि ये बल्ब फ्यूज्ड हो जाता है, फिर उसकी जगह पे न्यू, अ, जो बल्ब है वो रिप्लेस करना होता है, ठीक है। ओके, एन इलेक्ट्रिक बल्ब में fuse due to many reasons. और एक इलेक्ट्रिक बल्ब जो होता है वो बहुत सारी वजहों से, बहुत सारे रीज़न से, बहुत सारे कारण की वजह से, कारण से वो फ्यूज हो सकता है। One reason for a bulb to fuse is a break in its filament. एक, अ, बल्ब जो है वो फ्यूज़ हो सकता है तभी जब उस बल्ब के अंदर का जो फिलामेंट है वो ब्रेक हो जाता है, ठीक है, तब वो बल्ब फ्यूज़ हो जाता है। अब break in the filament of an electric bulb means a break in the path of the current between the terminals of the electric cell. तो जो बल्ब होता है उसके अंदर की जो फिलामेंट होती है अगर वो टूट जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि जो करंट का रास्ता है वो टूट जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से वो बल्ब ग्लो नहीं करता। Therefore a fused bulb does not light up as no current passes through its filament. इसकी वजह से फिलामेंट जब टूट जाता है तो उसका जो, अ, पाथ है, अ, करंट फ्लो करने का जो पाथ है वो, अ, पूरा नहीं होता, ठीक है, तो इस वजह से वो क्या होता है, बल्ब ग्लो नहीं होता। यहाँ पर मैंने पहले ही समझा दिया है, वही लाइन बार-बार यहाँ पर रिपीट हो रही है। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। Can you now explain why the bulb did not glow when you tried to do so with the arrangement shown in figure 12.5 B, C, D and E? तो अब क्या आप बता सकते हैं कि जो भी एग्जाम्पल्स अरेंजमेंट आपने 12.5 में देखा था बी, सी, डी, ई में, तो वो क्यों नहीं जला, वो बल्ब क्यों नहीं जला? क्योंकि हम जानते हैं कि यहाँ से जो पाथ है वो ब्रेक है, वो ब्रेक है, इस वजह से ये ग्लो नहीं हुआ। ये फिलामेंट अगर ब्रेक हो तो वहाँ से ग्लो नहीं होता है। Okay, एक्टिविटी थ्री आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, फ़िलहाल इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, तो जो इम्पॉर्टेंट है मैं उन्हें ही कंप्लीट करूँगी। तो चलिए अब पढ़ते हैं ट्वेल्व पॉइंट फोर यानी इलेक्ट्रिक स्विच। इलेक्ट्रिक स्विच क्या होता है ये इस हिंट में हम लोग पढ़ेंगे। We had an arrangement for switching on or off our homemade torch by moving the base of the bulb away from the tip of the cell. घर में बनाए गए जो टॉर्च थे उनमें ऐसे अरेंजमेंट थे स्विच के ऑन और ऑफ के कि जैसे ही हम बल्ब से जो सेल से कनेक्ट करते थे, बल्ब के बेस को सेल से कनेक्ट करते थे तो वो ग्लो होता था और जब हटाते थे तो हम उसे तब वो ऑफ होता था। ठीक है, मान लीजिए कि ये एक टॉर्च है, इसमें ऑन और ऑफ का स्विच दिया हुआ है, तो जैसे ही हम इसे ऑन करते हैं तो जो बल्ब का जो बेस है इससे जो सेल की जो टिप होती है यानी जो बैटरी की जो टिप होती है ये जब टच करती है तो यानी जब टच करती है तो ये क्या होती है, ये जो बल्ब है वो ग्लो होती है, क्योंकि एक सर्किट बन जाता है, एक रास्ता, एक पथ बन जाता है। ठीक है, और इसके बाद जैसे ही हम इस स्विच को ऑफ करते हैं तो ये जो बैटरी है यानी कि जो सेल है और ये जो बल्ब का जो ये बेस है वो अलग हो जाता है। सॉरी फॉर नॉइज़। तो यहाँ पर जैसे ही बैटरी और जो जो सेल है वो और जो बल्ब है उस बल्ब के बेस और जो सेल है उसकी टिप को जैसे ही हम अलग करते हैं तो अलग कैसे होगा, जैसे ही स्विच को ऑफ करते हैं तो ये नीचे की ओर आता है, तो इससे ये जो पाथ है, ये जो इलेक्ट्रिक सर्किट है वो ब्रेक होता है, तो तब ये जो बल्ब है ऑफ हो जाता है। और जैसे ही हम इसे ऑन करते हैं तो ये जो सेल की टिप है और ये बल्ब, ये सेल की जो टिप है और ये बल्ब की जो बेस है वो टच होती है, तो इससे क्या होता है, इलेक्ट्रिक सर्किट बनता है जिससे कि करंट पास होकर ये बल्ब ग्लो करता है। ओके, आई होप आपको समझ में आ गई होगी। तो चलिए पढ़ते हैं कि स्विच क्या होता है। तो a switch is a simple device that either breaks the circuit और कंप्लीट्स इट। तो स्विच एक ऐसा सिंपल डिवाइस होता है जो, जो या तो सर्किट को ब्रेक करता है। सर्किट मीन्स क्या, इलेक्ट्रिक पाथ, इलेक्ट्रिक सर्किट यानी इलेक्ट्रिक पास होने के लिए जो करंट फ्लो होने के लिए जो रास्ता बनता है उसे कहते हैं सर्किट। तो स्विच क्या है, एक ऐसा सिंपल डिवाइस होता है जो या तो सर्किट को ब्रेक करता है या तो इसे कंप्लीट करता है। ठीक है, the switch is used in lighting of electric bulbs and other devices in homes work on the same principle although their designs are more complex.
तो जो स्विचेस होते हैं वो क्या किया जाता है, उसको यूज़ इसलिए होता है कि इलेक्ट्रिक बल्ब को ग्लो करने के लिए, लाइट जलाने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। जो स्विच है वो इलेक्ट्रिक बल्ब को जलाने के लिए यूज़ किया जाता है, ग्लो करने के लिए यूज़ किया जाता है। और दूसरे डिवाइसेस को जो कि होम के घरेलू कामों के लिए, जैसे कि पंखे चलाने के लिए या फिर दूसरे और कामों को जैसे वॉशिंग मशीन चलाने के लिए, ये जितनी भी सारी चीज़ें हैं उनको चलाने के लिए स्विच का यूज़ किया जाता है। जब हम ऑन करते हैं तो वो चलता है और जब हम ऑफ़ करते हैं तो वो बंद होता है, ठीक है, फिर वो ऑफ होता है, ठीक है। On the same principle although their designs are more complex. तो उनका जो प्रिंसिपल है, उनका जो सिद्धांत है काम का, स्विच का, वो तो सेम होता है, लेकिन जो स्विच का डिज़ाइन जो होता है वो कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। कभी-कभी वो बटन के डिज़ाइन के होंगे, कभी-कभी वो रेक्टेंगल डिज़ाइन के होंगे, कभी-कभी किसी और डिज़ाइन के भी हो सकते हैं, ओके। तो चलिए अब पढ़ेंगे हम लोग 12.5 इलेक्ट्रिक कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स। तो इलेक्ट्रिक कंडक्टर्स क्या होते हैं और इंसुलेटर्स क्या होते हैं, तो यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, चलिए देखते हैं। लिखा है materials which allow electric current to pass through them are conductors of electricity. वो मटेरियल्स जो इलेक्ट्रिक करंट को खुद से पास करते हैं उसे कहते हैं कंडक्टर्स, ठीक है, ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। यानी कि जैसे कि एल्यूमिनियम हो गई, एल्यूमिनियम एक ऐसा मटेरियल है जिसमें जो करंट होती है वो फ्लो करती है, ठीक है, तो इसे कहेंगे कंडक्टर्स, ओके। अगर मान लीजिए कि हम अगर लकड़ी का यूज़ करते हैं तो क्या लकड़ी का यूज़ करने पर उसमें से करंट फ्लो होगी? बिल्कुल नहीं होगी, तो वो कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, ठीक है। अगर हम तांबे का यूज़ करते हैं, कॉपर का यूज़ करते हैं, तो क्या उसमें से करंट फ्लो होगी? उसमें करंट फ्लो होती है, इसलिए उसे कहेंगे कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ओके। अब बात करते हैं इंसुलेटर्स क्या होता है। Insulators do not allow electric current to pass through them. जो इंसुलेटर्स होते हैं वो इलेक्ट्रिक करंट को पास नहीं करते हैं। जैसे कि मैंने पहले कहा कि अगर वुडन कोई भी चीज़ ले लेते हैं हम लोग, ठीक है, तो उसमें से करंट पास नहीं होती तो वो इंसुलेटर है। रबर से करंट पास नहीं होती तो वो भी इंसुलेटर्स है, ठीक है। कॉर्क से, पेपर से, तो इनसे जो करंट है वो पास नहीं होती, इसलिए उसे कहेंगे इंसुलेटर्स, ओके।
Okay. Since the bulb does not glow when there is only air in the gap between the drawing pins in your switch, it means that air is also an insulator. तो यहाँ पर अगर हम लोग कोई एक एक्टिविटी करते हैं, उसमें अगर पिन का यूज़ करते हैं तो हमारे स्विच में जो ड्राइंग पिन होती है उनके बीच में अगर एयर होती है तो उसमें बल्ब नहीं जलता। इसका मतलब ये होता है कि जो एयर होती है वो भी एक इंसुलेटर है। Okay, Conductors and insulators are equally important for us. Switches, electrical plugs and sockets are made of conductors. On the other hand, rubber and plastics are used for covering electrical wires, plug tops, switches and other parts of electrical appliances which people might touch. यहाँ लिखा है कि जो कंडक्टर्स हैं और इंसुलेटर्स होते हैं वो दोनों ही हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो स्विचेस होते हैं, इलेक्ट्रिकल प्लग होते हैं, सॉकेट होते हैं, वो कंडक्टर्स के बनाए जाते हैं, यानी कि उनमें जो करंट है वो फ्लो होता है। और दूसरी ओर जो रबर होते हैं, प्लास्टिक होते हैं, वो यूज़ किया जाता है जिससे कि इन्हीं सारे electrical wires, plug top, switches और दूसरे इलेक्ट्रिकल जो एप्लियंसेस होते हैं उनके पार्ट्स को कवर किया जा सके, जिससे कि जो पर्सन है उन्हें टच कर सकते हैं। तो ऐसी जो इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेस जिनको जो पर्सन है वो टच करते हैं उनको किससे बनाया जाता है? रबर और प्लास्टिक से कवर किया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि हम जानते हैं कि जो इंसुलेटर्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो करंट उनसे पास नहीं हो पाते हैं। ठीक है, तो जैसे कि मान लीजिए एक वायर है, हमने देख हम देखते हैं कि जो वायर होता है उसके ऊपर प्लास्टिक के कवर होते हैं, है ना, प्लास्टिक से वो कवर किए गए होते हैं, क्योंकि जो पर्सन है उसको क्या होता है, बार बार उसको टच करते हैं। ठीक है, तो और इसके अंदर जो वायर होते हैं उनके अंदर करंट फ्लो होता है। ठीक है, लेकिन जो प्लास्टिक होते हैं उनमें करंट फ्लो नहीं होता है, तो जो भी होते हैं पर्सन वो इसको आसानी से पकड़ सकते हैं। ठीक है, ओके, तो यानी कि कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, इसे भी हम लोग पढ़ लेते हैं। Your body is a conductor of electricity. आपकी बॉडी जो होती है वो इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्टर है, यानी आपके बॉडी से भी करंट फ्लो होती है। Therefore be careful when you handle an electrical appliances. तो जब भी आप इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेस को पकड़ो तो आप केयरफुल रहो, सावधान रहो, जिससे कि अगर करंट जो होती है आपके बॉडी से भी फ्लो होती होती है, इस वजह से आपको केयरफुल रहना है इलेक्ट्रिक एप्लियंसेस को पकड़ते वक्त। ओके, आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आ गई होगी। समझ में आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thank you.